आज मैंने आप सबके सामने लेके आ गई गर्मी की सबसे स्पेशल रेसिपी दही। और इस गर्मी में दही खाना सबके लिए बेहतर माना जाता है, इसलिए ये दही का रेसिपी मैं सोचा आप लोग के साथ शेयर करना बहुत ही ज़रूरी है। घर में परफेक्ट दही किस तरह से जमाएंगे वही आज की रेसिपी में आप सबको करके दिखाऊंगी। मैं हूँ सुप्रिया, Supriya's Rannaghor में आप सबको स्वागत है। सबसे पहले मैंने 500 ml दूध को हल्का कुनकुना गर्म कर लिया। इतना गर्म जैसे इसके अंदर मैं अंगुली डालूँ तो अंगुली परफेक्ट, ज़्यादा गर्म भी ना लगे और एकदम ठंडा भी ना लगे। ज़्यादा गर्म होने से ना दही अच्छे से नहीं बनता, इसलिए कुनकुना गर्म रहना चाहिए। और दही बनाने के लिए मुझे मैंने हर रोज़ दही बनाती और वही दही से मैंने दही रख देती हूँ सब्जी में डालने के लिए, दही बनाने के लिए। और 500 ml दूध के साथ मैंने एक टेबलस्पून दही लिया और ये दही पूरा मैंने दूध में डाल दूंगी। और डालने के बाद इसको अच्छे से मिलाना है जब तक ना ये दही का कोई भी गुठली दूध के अंदर ना रहे, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसलिए मैंने जितना भी गुठली आएंगे ना, हाँ, अंगुली की मदद से अच्छे से दबा के इसको एकदम लिक्विड बना दूंगी। जितना अच्छे से मिल जाएंगे ना उतना अच्छा ये दही बन के तैयार हो जाएंगे। और आपको पहले ही बताइए, ज़्यादा गर्म दूध मत लेना, एकदम नॉर्मल, मतलब नॉर्मल से थोड़ा कुनकुना गर्म वैसे ही लेना, उससे दही बहुत अच्छे से बनता है। मैंने बहुत तरीके से दही बनाई तो मैंने देखा कौन सा परफेक्ट है, इसलिए मैंने आप लोग के साथ ये रेसिपी शेयर किया। पूरा अच्छे से सब मिला देने के बाद मैंने ये दही को मैंने रात को बना रही, क्योंकि हर रोज़ मैंने रात को ही दही बनाती हूँ। दही बना के इसे छोड़ देती हूँ, सुबह उठ के ये परफेक्ट बन जाता है। उसके बाद मैंने फ्रिज में रख देती। अभी इसको ढक देती और ढकने के बाद ऊपर एक भारी भारी चीज़ कुछ भी रख देना। मैंने इसे सिलबट्टे का जो सील बट्टा है उसको मैंने ऊपर से रख दिया। अभी छः से सात घंटा हो गया। मैंने मॉर्निंग में आप लोग को दिखाती इसका ढक्कन खोल के कितना अच्छे से मेरा दही जम के तैयार हो गया। और इसी तरह से मैंने ढक्कन खोल देती हूँ और ढक्कन खोलने के बाद ही इसको देखने के बाद आपको स्ट्रक्चर देखो कितना अच्छा आया ना, प्यारा, और एकदम साइड नहीं हो रही है, पूरा परफेक्ट जम गया ये दही। और इस तरह से आप लोग घर पे दही बना सकते हो। और घर में अभी गर्मी की सीज़न में हर रोज़ दही खाना सबके लिए सेहतमंद होता है, इसलिए सब्जी में भी डालो, खाने के टाइम दोपहर में लंच में दही ले सकते हो, छाछ बना के पी सकते हो, लस्सी कुछ भी बना सकते हो। मैं काट के दिखाती हूँ कितना अच्छा जमा है मेरा ये दही। और आप लोग इस तरह से रेसिपी को करना। और मेरे चैनल पे ना थाउजेंड के ऊपर रेसिपी है, प्लीज़ आप लोग प्लेलिस्ट में जाके रेसिपी वॉच कर लेना। अच्छा लगे तो फ्रेंड लोग के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना। छोटा सा रेसिपी है मेरा, और फ्रेंड लोग के साथ शेयर भी करना, उसके साथ साथ कमेंट करके बताना। एकदम सामने से दिखा रही हूँ मेरा दही का रेसिपी आप लोग को कैसा लगा, एक सुंदर सा कमेंट करके मुझे बताना। और अच्छा लगे तो आपको कौन सा रेसिपी देखना चाहती हो वो भी कमेंट करके बताना, वो रेसिपी लेके मैं हाजिर हो जाऊंगी। और आज के लिए इतना ही। अच्छा रहना, खुश रहना और इस गर्मी में ना दही हर रोज़ खाना। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भूलना नहीं। चलो बाय।